इस टाइप के क्वेश्चन को जब हम सॉल्व करते हैं तो हमसे पूछा जाता है कि सात बजकर पच्चीस मिनट पर दोनों घड़ी की सुइयों के बीच का कोण क्या होगा। हम बड़ा लंबा फॉर्मूला लगाते हैं, कई सारा हमारा टाइम निकल जाता है। इसको सिंपल से करने का मतलब मेथड होता है, इसको हम तीस से मल्टीप्लाई करेंगे, इसको हम ग्यारह बटे दो से मल्टीप्लाई करने पे और जो इनका मल्टीप्लाई आएगा दोनों को माइनस कर देंगे और यही हमारा आंसर होगा। जैसे ये आ जाएगा 210 और ये आ जाएगा आपको दो सौ पचहत्तर बटे दो, ठीक है, दो सौ पचहत्तर बटे दो, और जब इसको माइनस करेंगे तो ये टोटल हमारे पास जो आएगा और ये हमारे पास आएगा एक सौ पैंतालीस बटे दो, क्योंकि 210 का कितना हो जाता है 420, 420 में से आप कितना माइनस करेंगे, दो सौ पचहत्तर माइनस करेंगे, समथिंग आपका इतना आ जाएगा, यानी कि आपका आंसर आ जाता है साढ़े बहत्तर डिग्री का एंगल आपका बन जाएगा, ठीक है। तो इसी तरह से टिप्स और ट्रिक्स पाने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।